नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं CRUISE SHIP के बारे में, जो इंडिया का बहुत सारा लोगों को अभी तक पता ही नहीं है। CRUISE SHIP में कैसे जॉब करते हैं, CRUISE SHIP होता क्या है, कैसा सैलरी प्रोवाइड करता है CRUISE SHIP का, और इसमें कैसे आपको जॉब मिल सकता है, और कितना आपका एजुकेशन चाहिए, एक्सपीरियंस कितना चाहिए, कैसे आपको ईजिली एक लग्जरियस जॉब मिल सकता है, इसके बारे में हम डिटेल्स में बताने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विश्वजीत और आप लोग देख रहे हो Abroad jobs Guide। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं CRUISE SHIP के बारे में। देखो बेसिकली CRUISE SHIP क्या होता है आपको पहले जानना पड़ेगा। देखो CRUISE SHIP है एक ऐसी शिप जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में ट्रैवल करता है। ऐसा नहीं है सिर्फ कंट्री में, आप इंडिया के अंदर भी देख सकते हो, जैसे गोवा से अंडमान जा रहा है, ऐसे भी इंडिया के अंदर घूमता है, मुंबई से गोवा, ऐसे जो शिप होता है शिप के जरिए ट्रैवल करते हैं। तो मैं इस वीडियो में आज बात करने वाला हूँ यूरोपियन शिप के बारे में और यूएस शिप के बारे में, जिसके सैलरी आपका बहुत हाई रहता है। और अगर आपने नॉर्मल एजुकेशन किया है, अगर आपके पास नॉर्मल इंग्लिश है, मतलब आपको उतनी इंग्लिश भी नहीं चाहिए, आपको CRUISE SHIP में जॉब मिल सकता है। कैसे, मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा CRUISE SHIP में क्या-क्या फैसिलिटी आपको मिलता है। देखो CRUISE SHIP में आपका जो खाना है, रहना है, वो फ्री है, क्योंकि आप शिप के अंदर ही रहोगे तो खाना आपका रहना फ्री हो गया। उसके बाद आपका सैलरी, देखो बेसिकली किसी भी पोस्ट में आप जा रहे हो ग्राउंड लेवल पे, तो भी आपका 70 से 80,000 इंडिया का सैलरी मिलता है, तो सैलरी के हिसाब से ठीक ठाक है। नंबर 3 में जो आता है वर्ल्ड टूर। देखो बहुत सारा लोगों का ड्रीम होता है वर्ल्ड में टूर करना, तो CRUISE SHIP एक ऐसी जरिया है जो पूरी दुनिया को आप घूम सकते हो, क्योंकि ये CRUISE SHIP जो होता है यूरोपियन होता है, जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाता है, जैसे आज पोर्तुगाल, बेल्जियम, फ्रांस, इटाली, तो आप भी इसके साथ साथ घूम सकते हो। आप फेसबुक में रील्स डाल सकते हो, जो आप आज इधर हो कल उधर हो, ऐसे करके आपका ड्रीम साकार हो सकता है एक CRUISE SHIP में। तो अगर आप CRUISE SHIP के लिए एप्लीकेशन करना चाहते हो, आपको CRUISE SHIP में जाना है, तो आपको जानना पड़ेगा क्या-क्या जॉब CRUISE SHIP के लिए अवेलेबल है। सबसे पहले ये जानना पड़ेगा। देखो बेसिकली दोस्तों CRUISE SHIP के लिए हर एक पोजीशन में जॉब है, मतलब आपने यूटिलिटी से स्टार्ट करके इंजीनियर तक किसी भी पोस्ट में आपको जॉब मिल सकता है, क्योंकि ये एक होटल की तरह है, 5 स्टार के होटल की तरह जो पानी के ऊपर है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारा जॉब है, आपको किसी भी सेक्टर में आपको जॉब मिल सकता है। अगर किसी भी सेक्टर से आप हो, अगर मान लो आपने हाउसकीपिंग डिपार्टमेंट से हो, आपने होटल में काम किया, अगर मान लो आपने होटल में नहीं काम किया, आप सेल्स में काम किया, तो भी आपको जॉब मिल सकता है। अगर आपने मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हो, अगर आपने मेडिकल में किसी जगह पे काम किया, जैसे आपने डॉक्टर हो गया, नर्सेस हो गया, तो आपके भी जॉब मिल सकता है। आपने किसी भी सेक्टर से हो तो आप क्रूज के लिए एप्लीकेशन कर सकते हो। अगर मान लो आपने इंज-, आप इंजीनियर हो, आपने बीटेक किया है या डिप्लोमा किया है, तो भी आप क्रूज के लिए एप्लीकेशन कर सकते हो। अगर आपने आईटीआई किया है, वेल्डर है, फीटर है, बहुत सारा जॉब है CRUISE SHIP के अंदर, तो आपको किसी भी एक जगह पे जॉब मिल सकते हैं। अगर आपका एजुकेशन नहीं है, नॉर्मल एजुकेशन है, तो भी आप स्टीवर्ड के लिए एप्लीकेशन कर सकते हो, तो किचन यूटिलिटी के एप्लीकेशन कर सकते हो, क्लीनर के लिए एप्लीकेशन कर सकते हो। इसमें ज़्यादा एजुकेशन नहीं चाहिए, आपका नॉर्मली जॉब मिल सकता है।
अगर आपका एक्सपीरियंस किसी भी फील्ड से है तो आप इजीली आपको जॉब मिल सकता है, क्योंकि CRUISE SHIP में अभी ज़्यादा रिक्रूट कर रहा है, बहुत सारा लोगों की अभी ज़रूरत है, क्योंकि इस जो टाइम है ये टाइम में सबसे ज़्यादा लोगों को हायर किया जाता है। ठीक है, अभी आपको दिमाग में आ रहा है अगर CRUISE SHIP में अप्लाई करना है तो आपको कैसे करना है। देखो CRUISE SHIP में अप्लाई करने से पहले आपको एक बात बता देता हूँ। देखो बेसिकली क्या है ना, CRUISE SHIP का जो ऑफिशियल पोर्टल होता है उधर में आपको अप्लाई करके जॉब मिल सकता है, क्योंकि आप अप्लाई करोगे आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद जो प्रोसीजर होता है एक एक करके वो लोग बता देता है। जैसे कुछ लोगों को पहले से एस टी सी डब्ल्यू कर लेता है, बाद में भी कर सकते हो एस टी सी डब्ल्यू। ये एक इंपॉर्टेंट, देखो एक नाम आया एस टी सी डब्ल्यू, क्यों आया? क्योंकि CRUISE SHIP में जाने के लिए एस टी सी डब्ल्यू मैंडेटरी है, आपको करना पड़ेगा S T C W, C D C. लेकिन ये कोई, अ, मतलब ऐसा कोई बात नहीं, बहुत हार्ड चीज़ है। आपको नॉर्मली एस टी सी डब्ल्यू कोई भी कर सकते हो, एक कोर्स है वो आप सिलेक्शन होने का बाद भी कर सकते हो, पहले भी कर सकते हो, ये आपके मर्जी के ऊपर है। लेकिन अगर आप पहले कर लिया तो आपको थोड़ा बहुत बेनिफिट मिलता है, अगर आपने नहीं किया तो आप एप्लीकेशन किया, उसके बाद आपका इंटरव्यू हो गया, उसके बाद आप लोगों को बता देगा भाई अभी एस टी सी डब्ल्यू आपको करना है, तो उस टाइम पे आप एस टी सी डब्ल्यू कर लो। उसके बाद आपका पैसा भी थोड़ा, हाँ मेरा जॉब पक्का हो गया अभी मैं एस टी सी डब्ल्यू करूँगा, आपका हिम्मत भी आएगा। ठीक है, लेकिन बहुत सारे लोग आप पहले से एस टी सी डब्ल्यू कर लेता है क्योंकि उन लोगों का ड्रीम ही है क्रूज में जाएगा, तो पहले एस टी सी डब्ल्यू करके भी आप एप्लीकेशन कर सकते हो। अभी एप्लीकेशन कैसे कर सकते हो? देखो एप्लीकेशन करने के लिए आपको चाहिए एक प्रॉपर रिज्यूम है, क्रूज की फॉर्मेट में आपको थोड़ा अच्छी रिज्यूम चाहिए, क्योंकि देखो आप लोग क्या करते हो ना, आप किसी भी पोस्ट में काम कर रहे हो लेकिन उसके हिसाब से आप रिस्पॉन्सिबिलिटी, स्किल ये सब नहीं डालते हो। लेकिन ये चीज़ बहुत मैंडेटरी होता है आपका हिसाब से आप जिस भी पोस्ट, अगर मान लो आपने एक क्लीनर में काम कर रहे हो, लेकिन तो आपका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, आपका जो स्किल होगा वो ऐसा होना चाहिए जो रिक्रूटर को अच्छा लगे, जो उस प्रोफेशन के लिए सुइटेबल है। ठीक है, तो ऐसे आपका स्किल डालना है, ऐसे आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी डालना है, तो हिसाब से आपको करना है। इसलिए रिज्यूम एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर रिज्यूम आपके पास है तो आप CRUISE SHIP के लिए अप्लाई करो, अगर आपके पास नहीं है रिज्यूम आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हो, हम बहुत चीप प्राइस में आपका रिज्यूम वगैरह रेडी करके हम अप्लाई भी करके देते हैं क्रूज के लिए। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को क्या होता है CRUISE SHIP में अप्लाई करना नहीं आता है, तो हम अप्लाई भी करके देते हैं, बहुत चीप प्राइस में आपका पूरा रेडी करके हम देते हैं। ठीक है, और जो लोग खुद अप्लाई करना चाहते हो आप तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, उधर जाके आपको आपका प्रॉपर रिज्यूम रेडी करके उसके बाद अप्लाई करना है। देखो बहुत सारा जॉब अवेलेबल है, मैं पहले ही भी बता दिया, अभी सीजन भी चल रहा है, आप लोगों को अप्लाई करने की ज़रूरत है और एक अच्छी खासी नौकरी आपको मिल सकता है। तो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ शेयर करो, क्योंकि बहुत लोगों को अभी नहीं पता है CRUISE SHIP के बारे में। बहुत लोग इधर उधर काम करते हैं, कोई दुबई जाता है, कतार जाता है, गल्फ कंट्री में काम करता है, तो लेकिन जो आपका जो जितना आपने मेहनत करते हो उस हिसाब से आपका सैलरी नहीं मिलता है। तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर करो, ऐसी शेयर करो जो हर एक बंदे को पता चलना चाहिए, हर एक भाई को पता चलना चाहिए जो CRUISE SHIP क्या है, कैसे आपको जॉब मिल सकता है। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करो आप लोगों को CRUISE SHIP पे इंटरेस्ट है कि नहीं। Thanks for watching.